नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों CTET ऑफलाइन एग्जाम 2023 की परीक्षा तिथियों में टकराव को लेकर दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं। CTET की एग्जाम डेट में परिवर्तन को लेकर और द्वारा से फॉर्म रीओपन की जो मांग है छात्रों की, दोस्तों अब सोशल मीडिया ट्विटर पर भी लगातार छात्रों की मांग तेज होती जा रही है। इसके अलावा दोस्तों होम जिले में एग्जाम सेंटर को लेकर सीबीएसई बोर्ड के अधिकारियों की तरफ से क्या अपडेट आई है, क्या गृह जिले में ही आपके सेंटर दिए जाएंगे, क्योंकि जब आपके आवेदन लिए गए थे उस समय आपसे ज़िले पूछे गए थे, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट के फॉर्म नहीं भर पाए थे, क्योंकि जो सीटें थी दोस्तों, सेंटर थे वो यहाँ पर उपलब्ध नहीं होने की वजह से, एग्जाम सेंटर ज़्यादा दूर होने की वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट फॉर्म से वंचित भी रह गए थे, जिनके द्वारा मांग भी की जा रही कि CTET के द्वारा से फॉर्म रीओपन किए जाएँ। इसके अलावा दोस्तों परीक्षा तिथि कौन सी आप आपस में टकरा रही हैं, जिसकी वजह से CTET में देने में काफ़ी सारे स्टूडेंट को परेशानियां हो सकती हैं, क्योंकि दोस्तों CTET के जो एग्ज़ाम सेंटर हैं वो आपके अगर गृह ज़िले में नहीं रहते हैं या फिर बाहर अगर सेंटर जाता है दोस्तों, तो एग्ज़ाम देने के लिए कम से कम एक दिन पहले आपको जाना होगा। तो इसीलिए छात्रों द्वारा मांग की जा रही है कि गृह जिले में सेंटर रखे जाएँ अगर 20 अगस्त को एग्जाम होती है, लेकिन अगर 20 अगस्त को एग्जाम नहीं होती है तो जो परीक्षा केंद्र हैं वो दोस्तों आपके या फिर जो डेट है उसमें बदलाव किया जाए, क्योंकि बिहार शिक्षक भर्ती की एग्ज़ाम है जो आपकी 24 अगस्त से स्टार्ट हो रही है। तो ऐसे में दोस्तों 20 अगस्त मात्र चार दिन पहले ही दोस्तों CTET होगी। तो ऐसे में दोस्तों काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनके बिहार शिक्षक भर्ती के लिए दूर सेंटर आएगा, तो वो दोस्तों दो दिन पहले उनको जाना होगा। इसीलिए मांग ये की जा रही है कि CTET की एग्ज़ाम डेट में परिवर्तन किया जाए, क्योंकि बिहार शिक्षक भर्ती में सभी राज्यों के छात्र आवेदन कर रहे हैं और उसमें फॉर्म भी काफ़ी ज़्यादा भरे गए हैं दोस्तों, और CTET की एग्ज़ाम सभी राज्यों में कंडक्ट करवाई जाती है। हालांकि दोस्तों CTET के जो फॉर्म रीओपन की मांग है वो तेज़ होती नजर आ रही है। ऐसे तो ऐसे में CTET के फॉर्म भी रीओपन हो सकते हैं। अगर CTET के फॉर्म रीओपन होते हैं तो एक बार फिर से सभी छात्रों को मौका मिलेगा कि आप फॉर्म द्वारा से भर सकते हैं। जो भी छात्र रह गए थे, सैकड़ों विद्यार्थियों की मांग है कि फॉर्म रीओपन किए जाएँ। इस बार से जो ऑनलाइन आवेदन है वो भी दोस्तों पिछली साल की अपेक्षा कम आए हैं। पिछले साल लगभग बत्तीस लाख छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कराया था, छब्बीस लाख से ज़्यादा छात्रों ने एग्जाम दी थी और नौ लाख छात्रों का CTET पास हुआ था। लेकिन इस बार दोस्तों मात्र 26 लाख छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कराया, 24 लाख छात्रों ने फीस जमा की है, ऑनलाइन आवेदन किया, यानी कि 24 लाख फॉर्म ही इस भर्ती के लिए भरे गए। इनमें से 20 लाख छात्र या फिर आप मान के चल सकते हैं 22 लाख छात्र ही एग्जाम देंगे। ओवरऑल जो उपस्थिति है वो देखने को नहीं मिलेगी। हालांकि ऑफलाइन एग्जाम है, लेकिन छात्रों के द्वारा मांग की जा रही है कि गृह जिले में ही सेंटर रखे जाएँ। आपकी क्या राय है कमेंट जरूर बताना कि आपके गृह जिले में सेंटर होने चाहिए या फिर बाहरी राज्यों में सेंटर होने चाहिए। CTET को पास आउट करने के लिए इस बार दोस्तों आपको नब्बे अंक जनरल कैटेगरी में और बयासी अंक अन्य कैटेगरी में लाने होते हैं। ऑफलाइन पेपर होगा तो दोस्तों पैटर्न में भी आपको बदलाव देखने को मिलेगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। CTET की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले चैनल के माध्यम से प्रोवाइड होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करना। जय हिंद, वंदे मातरम।